का 10th lecture start कर रहे हैं उसमें टाइट नमर 5 देख रहे हैं इसका 1st question देखें if cos alpha plus beta is equal to 0 then find the value of sin alpha minus beta ध्यान से देखिएगा कैसे इसको हम solve करेंगे जो कि पहले जो given data है उसे हम लिख लेते हैं देखो ध्यान से given question में क्या दिया गया है given part ये दिया गया है cos alpha plus beta is equal to 0 अब ध्यान देना मैं इस वाले part को ऐसा ही रखा cos alpha plus beta और 0 के बगले मैं नहीं लिख दिया कितना cos 90 degree तो हमको पता है कि cos 90 किसका value होता है 0 के ठीक है ना इधर cos था तो उधर भी cos generate करने के लिए 0 के बगले हम क्या लिख दिया cos 90 अब देखो ध्यान से जब हम comparing both side करेंगे तो cos cos cancel out कभी cancel मत करना इंडरिक्ली वो cancel हो जाता है अब देखो ध्यान से क्या मिलने वाला है alpha plus beta is equal to the 90 तो मैं यहां से alpha का value निकाल लेता हूँ 90 minus beta उके इसे माल लेता हूँ equation number first यहां तक आपको कोई problem नहीं हुआ हो किसका value निकालने के लिए बोला है sin alpha minus beta उन्हें बुलाएं इनको बुलाने पर हमको देखने को क्या मिला sin alpha minus beta अब देखो ध्यान से इस alpha को मैं 90 minus beta लिख सकता हूँ यहां तो क्या लिख दूँ मैं bracket के अंदर alpha के बदले 90 degree minus beta यह minus beta अल्रेडी था ठीक है ना यहां पर लिख देंगे कहां से आया है यह from equation first अब देखो ध्यान से तो यहां पर क्या हो जाएगा बच्चों sin 90 minus beta minus beta कितना हो जाएगा 90 degree minus 2 beta इसके बाद हमको एक फर्मुला पता है क्या फर्मुला पता है sin 90 degree minus theta is equal to the cos theta तो यहां पर theta का क्या क्या है 2 beta ओके तो sin 90 minus 2 beta तो क्या हो जाएगा मेरा cos 2 beta यह रहा मेरा answer ठीक है ना basically question objective में ही आता है तो आप थोरा सा speed fast रखिएगा ओके अब हम question number 2 देखते हैं ध्यान से question number 2 आज का type number 5 है जो आपके competition में यह सारे objective में ही पूछा जाता है यह school level में भी आपको one marks में question पूछा जायाएगा तो speed fast रखिएगा type number 5 ओके ध्यान से देखें question number 2 आज का ठीक है if cos a plus cos square a is equal to the one then then prove that then prove that then prove that sin square a plus sin power 4a is equal to one यह question हमको prove करना है देखो ध्यान से इसका जो given वाला part है आप इसे लिख देखो ध्यान से given वाला part क्या है तो given data में नहीं लिख लिख लिए अब देखो ध्यान से इस बाले part को इधर transfer कर दो जैसे transfer करोगे तो आपको मिलेगा cos a is equal to one minus cos square a ठीक है तो हमको formula यहां से पता है क्या पता है sin square theta plus cos square theta is equal to one तो one minus cos square theta is equal to sin square theta तो यहां से क्या मिल जाएगा हमको sin square a इसको equation वन माने ठीक है न अब जो data विया विया है देखो यह prove करने के विए इसका LHS वाला part आप ले लो LHS में क्या दीक लिखा हुआ देखिए तो sin square a plus sin to the power 4a तो मैं sin square a को कुछ भी change नहीं किया बट sin to the power 4a को मैं ऐसे लिख सकता हूं sin square a of whole square आपको पता है ना x to the power 4 को में लिख सकता हूं x square of whole square उसी तरह से sin to the power 4 को में लिखिया लिखा sin square a of whole square ठीक है ना अब देखो दियान से sin square a की जगवपर क्या लिख सकता हूं cos a तो यहाँ पर हम क्या लिख दे यह रहा मेरा sin square a इसमें नहीं करना है चैंजी इस बाले की जगवपर sin square a की जगवपर क्या लिख दो cos a अंदर में लिख दिया यह लो cos a of whole square कहां से लिखा from equation first ठीक है ना अब देखो दियान से बच्चों क्या मिलने वाला है sin square a और यह क्या हो जाएगा cos square a sin square theta plus cos square theta कितना होता है 1k बड़ावर तो मैं यहाँ पर क्या लिख दूंगा 1 is equal to the rhs ठीक है इसी से मिलता जोलता एक question मैं और दे रहा हूं आप ध्यान दीजेगा question no.3 ठीक है concept clear हो जाएगा question no.3 करते ही मेरा सारा concept clear हो जाएगा same type का question दे रहा हूं question no.3 ठीक है ध्यान दीजेगा अब मैं यहाँ पर कर दिया sin theta plus sin square theta is equal to the 1 और यहाँ पर कर दिया मैं क्या कर दिया cos square theta plus cos to the power 4 theta is equal to 1 प्रूब करना है ठीक है यह question no.3 मैने बना है same concept यहाँ भी आपको लगाना है बच्चों तो क्या करेंगे हम पहले given data लिखे हैं given में क्या दिया हुआ है लिखिए यह रहा मेरा sin theta plus sin square theta is equal to 1 अब देखो ध्यान से इस वाले टर्मकों मैं इस side भे देता हूं तो यहाँ से क्या मिलने वाला है बच्चों देखो sin theta is equal to 1 minus sin square theta और यहाँ से क्या हो जाएगा सोचिए 1 minus sin square theta is equal to क्या हो जाएगा 1 minus sin square theta is equal to क्या हो जाएगा cos square theta तो यहाँ से क्या मिल गया बच्चों cos square theta ओके यह रहा equation first फिर से मैं लिए LHS, LHS में क्या है, cos square theta, cos to the power 4 theta, इसको मैं change नहीं करूँगा, जैसा है, वैसा ही रखेंगे, इसको क्या लिख दूँ मैं, cos square theta of whole square, अब देखो इसमें कोई भी पड़िवर्तन नहीं करेंगे, अब हमको पता है, cos square theta के जगए पर sin theta लिख सकता हूँ, यहां से से लिख दिया, sin theta of whole square, कहां से लिखा मैंने, from equation first से, ठीक है, तो बच्चा, क्या मिला यहां से, cos square theta plus sin square theta, तो यह कितना, one is equal to the RHS, ठीक है, यह question number third आपका complete हो गया, अब हम question number four के तरफ चलते हैं, भिहां दीजिएगा, question number four, ओके, question number, हम four करेंगे, आप सब ध्यान दीजिएगा, ठीक है, देखो ध्यान से, question number four, if ten theta plus cos theta is equal to five, then find, then find ten square theta plus cos square theta, थोड़ा सा, इस question में सोचना पड़ेगा, ओके, अच्छा question है, आप सब ध्यान दीजिएगा, ठीक है, अब देखो, हम given data लिख दिये, जो दिया गया था, उससे हम लिख, क्या दिया गया था अपनको, ten theta plus cos theta is equal to the five, अब गेखो ध्यान से, अगर मैं बोलूं क्या, x is equal to five, अगर squaring both side करूंगा, तो कोई problem तो होगा है नहीं, तो मैं लिख सकता हूँ, x square is equal to 25, ठीक है न, मैं squaring both side कर सकता हूँ, q कर सकता हूँ, ठीक है, ओके, addition कर सकता हूँ, subtraction कर सकता हूँ, तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया स्क्वाइडिंग बोज साइड कर दिया स्क्वाइडिंग बोज साइड करते ही आपको देखो क्या मिलने वाला है 10 theta प्लस 4 theta of whole square तो यहाँ भी क्या 5 का square तो यहाँ पर क्या identities लगाएंगे A plus B of whole square ठीक है न तो A का का म क्या बाला है 10 theta B का का म क्या बाला है Yod theta तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे 10 theta of whole square A square और यह यह अन्या cot theta of whole square B square प्लस 2 10 theta इंट्व cot theta और 5 का square 25 तो यहाँ से बच्चों क्या मिला देखो यह मिला मैं 10 square theta यह मिला 4 square theta और हमको यहाँ पर पता है क्या पता है 10 theta into 4 theta is equal to 1 होता है पर हम side में लिख देंगे क्या लिख देंगे कि 10 theta into 4 theta 1 के बराबर होता है क्योंकि उसरे के क्या है यह सी फोकल है ठीक है तो आपको क्या मिला है यहाँ से बच्चों 10 square theta plus 4 square theta plus 2 is equal to 25 हमको find क्या करना है 10 square theta plus 4 square theta then 25 minus 2 then यहाँ से क्या मिला 10 square theta plus 4 square theta is equal to 23 यह रहा मेरा answer ठीक है तो हमको answer क्या मिला 23 अब हम question number 5 करते हैं question number क्या करते हैं 5 आप ध्यान दीजिएगा question number 5 हम करते हैं ठीक है question number 5 देखो same concept पर दे रहा हूं question number 4 के ही concept पर एक question दे रहा हूं आप तरियार रहे हैं इफ सेक थीटा प्लस कॉस थीटा इस इक्वल टू 5 बाय टू देन find then find क्या करेंगे हम तो क्या करेंगे फिर से वही concept पर question दिया हूं आप अरांग से बना सकते हैं तो कैसे बनाओंगा ध्यान दीजिए तो यहां पर यह रहा रहा शेक थीटा प्लस कॉस थीटा इस इक्वल टू 5 बाय टू squaring both side जैसे squaring both side किये से theta प्लस cos theta अब whole square यहां पर 5 बाय 2 अब whole square तो यहां से क्या मिला हमको यह रहा 6 square theta प्लस cos square theta a square स्कॉइर वर यहां से भागिकnew INTER da s discussed ऐसे खुछ ऐसे का सिक और फॉइन जेश्टि प्रतिंटा दुश्रे के रच्कल हैं दोनों की परोडक्टश कोゲां और यहांसे कितना मिला पॉंटिपाइब हम फ्रमुला लिख देंगे साइड में सर्क थीटा इंटू कॉस थीटा इजि strand यहां से क्या देखने को मिला स्क फर्मॉड़ थीटा प्लस कॉस थीटा यह टू सैट चला जाए एगा तो ट्वस थीटा थीटा 25 वाइए फार मानस 2 क्या हो गया कंप्लेट यहां पर आपको डाउट नहीं होना चाहिए इसके बाद तू फोर जा एट हो गया 25 मैंना से 17 बाई 4 हो गया आपको पर डाउट भी होना चाहिए अब हम कोशन नमबर 6 पर चलते हैं ठीक है कोशन नमबर 6 आप ध्यान से देखिएगा बहुत अच्छा कोशन है कोशन नमबर 6 ठीक है ध्यान दीजिएगा कोशन नमबर 6 पर 6 theta प्लस 10 theta is equal to the x then find 6 theta ठीक है ना 6 theta प्लस 10 theta is equal to x then find the value of 6 theta यहां से देखिए इस कोशन को स्वाल कैसे करेंगे बच्चों ठीक है given data मैंने लिख लिया ध्यान देना ठीक है अच्छा कोशन है यह आपका यह concept काम देगा तो आपको यहां से क्या मिला 6 theta प्लस 10 theta is equal to x equation number 1 ठीक है अब यह बताओ कोई नमबर है तो उसके नीचे कुछ नह रगता है ठीक है ना denominator में ठीक है नीचे क्या रगता है 1 कुछ नहीं रहेगा तो 1 रहेगा तो मैं वहां भी same concept लगाया imply that लगाया और मैंने बोला 6 theta plus 10 theta कुछ नहीं है तो मैं यहां 1 लिख दिया और यह x तो x ठीक है अब हमको पता है 1 के बदले formula लगा दिया मैंने 10 theta और 6 theta के term में तो हमको formula पता है 6 square theta minus 10 square theta is equal to this ठीक है इस 1 के बदले मैंने लिखा 6 square theta minus 10 square theta किसके बदले लिखा 1 के बदले क्योंकि formula होता है 6 square theta minus 10 square theta is equal to 1 अब देखो ध्यान से इस 1 के बदले मैंने यह लिख दिया अब यहां पर मैं बताता हूँ आपको ध्यान दीजिएगा यह x theta plus 10 theta और नीचे लेको ध्यान से यह a square minus b square a का काम कौन कर रहा है 6 and b का काम कौन कर रहा है 10 तो यहां से क्या मिलेगा a plus b a plus b और a minus b a minus b ओके यहां पर क्या identity लगाया इसका काम कौन कर रहा था a square और यह b square तो यहां पर क्या लगाया मैंने a plus b और a minus b a का का काम कौन कर रहा था 10 तो a plus b a minus b यह दोनों cancel ठीक है अब हमको देखने को क्या मिला ध्यान दीजिएगा तो हमको देखने को मिला one upon six theta minus ten theta is equal to the x ठेक है एक्स के नीचे कुछ नहीं है एक्स के नीचे कुछ नहीं है तो क्या है one है यह एक चीज़ बताओ अगर मैं लिखू two x by y is equal to b by q अगर मैं reciprocal करूंगा तो y by x तो यह q by b हो जाएगा reciprocal करेंगे तो दोनों side क्या होगा reciprocal होगा यहां भी same concept लगा रियासिप्रोकल किया तो six theta minus ten theta और reciprocal होगा तो यह one by x हो जाए ठीक है न जैसे फोकल करते हैं तो denominator denominator हो जाता है denominator denominator हो जाता है both side ठीक है यह concept मैंने यहां पर लगाया ठीक है यह equation number two हो गया हमें क्या चाहिए था six theta तो equation first में पास यहां पर था and equation second यहां पर है दोनों को मैं क्या कर दूँ add कर दूँ जैसे add करूंगा first equation है six theta plus 10 theta is equal to x और second equation is six theta minus 10 theta is equal to one by x 10 theta 10 theta cancel तो six theta plus six theta कितना हो जाएगा वाच्चों two six theta और x plus one by x तो मैं लिख सकता हूँ two six theta LCM लिया यह x तो यह x square plus one हमें six theta चाहिए तो हम लिख सकते six theta is equal to two सही से लिख दिया one one plus x square और यह two multiply रही नीचे चला गिया तो यह रहा मेरा six theta का value ठीक है question number six ध्यान से कीजिएगा ठीक है अब हम question number seven पर चल रहा हो बच्चों आप सब ध्यान दीजिए रहा question number seven ठीक है question number seven देखिएगा विड़ा क्या है question ठीक है देखिए question number seven क्या है okay if five x is equal to six theta and five by x is equal to ten theta find the value find the value किसका value निकालना है हमको find the value of five x square और one by x square इसका value निकालना है ठीक है यह भी अच्छा question है इसके concept पर आप ध्यान दीजिएगा इससे related दो question करवाऊंगा मैं ठीक है आप given लिख ले given data देखें क्या है given में आपके पास है five x is equal to six theta तो मैं x का value यहां से निकाल लो x is equal to six theta by five okay तो मैं यहां से अगर squaring both side करूं तो यह x का square और यहां पर क्या हो जाएगा six theta by five of whole square ठीक है यहां से क्या मिला बच्चो x square और यह कितना six square theta by 25 कुछ बच्चे पूछे क्या असर क्यों किये क्योंकि हमको देखो bracket के अंदर x square था तो मैं x square के term में इससे ला दिया ठीक है उसी तरह से अब हम क्या करेंगे यह देखो five by x is equal to कितना है ten theta five by x is equal to कितना है ten theta तो मैं इससे बुलाया यह क्या है मेरे पास five by x is equal to the ten theta यहां one by x square तो मैं इससे पहले क्या बनाया है one by x तो यह five क्या है यहां तो यह क्या हाँ आ जाएगा ten theta divided by five ठीक है फिर से मैंने क्या किया squaring both side कर दिया दोनो side क्या कर दिया बच्चे squaring कर दिया ठीक है आप देखें ध्यान से तो यहां one upon x square और यह कितना बन गया ten square theta by 25 यह बन चुका है मेरा equation number two हमें find क्या करना था यह value तो इन्हें बुला है यह value कितना है मेरा five और यह ना मेरा x square one upon x square ठीक है ना अब देखो x square का value कितना है six square theta by 25 ओके तो मैं bracket के अंदर क्या लिखा equation number first से क्या लिखा भ्यान देना six square theta by 25 ओके और one by x square के जगा पर कितना है ten square theta by 25 तो यहां पर क्या लिखा में ten square theta by 25 अब हम LCM ले लिए जैसे LCM लिए तो यह कितना 25 तो यह कितना हो जाएगा six square theta minus ten square theta अब देखो यह यहां से cancel out ठीक है तो मैं लिख सकता हूँ one by five और कितना हो गया six square theta minus ten square theta यह किसके बरावर है one के बरावर क्योंकि six square theta minus ten square theta कितना होता है one तो यह answer कितना आया one by five यह रहा मेला question number seven इसी से related question और दे रहा हूँ आप ध्यान दीजिएगा question number eight ठीक है ध्यान से question number eight करना मैं इसी से related question दे रहा हूँ इसी question में से मैं बना देता हूँ एक question और देखें ध्यान से question number eight हम यहां पर एक काम कर देते है question number eight में यह रहा थ्री कॉसिक थीटा हूँ और यहां पर मैं कर देता हूँ three by x कॉट थीटा हूँ then find the value of x square minus one by x square तो same कहानी हम करेंगे ठीक है ना आप क्या करें given data को लिखें first given क्या है मेरा three x is equal to the cos cos theta तो मैं यहां से x बनाता हूँ x is equal कितना हो जाएगा बच्चों cos theta divided by three अब हम क्या करेंगे same concept लगाई है squaring both sides क्या हूँ हमें यहां x square चाहिए यहां x square बनाने के लिए दोनों साइट में क्या कर दिया squaring कर दिया यानि यह cos theta by three of कितना whole square तो यहां से क्या मिला बच्चा x square और यह कितना cos square theta by nine यह मेरा equation number first ठीक है अब देखें हम equation number अब यहां से इसको बुलाते हैं यह कितना है मेरा three by x is equal to the cos theta हमें one by x चाहिए कितना चाहिए one by x तो यह one by x is equal to cos theta divided by three cos theta divided by three हमें क्या करना है squaring both side कर देते हैं क्योंकि demand क्या है one by x square तो यह one by x का whole square और यहां क्या बना quad theta divided by three of whole square तो यहां से क्या बना one upon x square और यह क्या बन गया quad square theta by nine equation number second ठीक है अब आपको जो चीज़ find करने के लिए बोला गया था वो चीज़ा लिख लें क्या दिया गया है देखें ध्यान से बच्चे यह रहा मेरा x square by one by x square ठीक है x square का value कितना है देखें यहां से क्या है वेटा यह रहा मेरा quad square theta by कितना nine minus और यहां के कितना है one by x square का value quad square theta by nine कहां से आया यह लिख दें आप from equation first and seconds ठीक है आप यहां से LCM लीजिए क्या मिलेगा यह रहा मेरा quad square theta minus quad square theta अब बताए quad square theta minus quad square theta कितना होता है one के बरावर तो यहां क्या लिखे one by nine यह रहा मेरा answer question number eight complete हो गया अब question number nine पर हम जलते हैं ठीक है question number nine पर जो type number five है बहुत सारे exam में इसका objective पूछा जाता है इसलिए type number five में आपको दिया है ठीक है ध्यान दीजिएगा question number nine question number nine है if two ten theta is equal to root two then find then find sin square theta plus cos square theta plus one इसका value find करता है किक है आप ध्यान दें जो given data है उसे लिख लें आप क्या दिया है given way two ten theta is equal to the root two और मैं इससे लिख सकता हूं ten theta is equal to root two divided by two हमें पता है two कितना होता है root two multiply by root two यह root two time cancel out तो यहां से क्या मिला हमको देखें ten theta is equal to one by root two ठीक है न यह ten theta का value निकल चुका है हमें क्या चाहिए sin square theta plus cos square theta चाहिए तो इससे हम कैसे निकालेंगे सोचें आप ध्यान से ध्यान दें इस question पर कैसे निकालेगा तो एक काम करते हैं मेरे पास इसको triangle पर लेकर चलते हैं हम क्या पर लेकर चलेंगे triangle पर क्योंकि कोई इसका ऐसा कोई value नहीं है जिसका value 1 by root 2 होता है ठीक है इस टेंडर ऐसा कोई value नहीं है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा देखो ध्यान से यह क्या हो गया मेरा पर्पेंडिकुलर यह क्या हो गया मेरा base तो राइट एंगल ट्रेंगल बनाया यह एंगल कितना theta यह ट्रेंगल ABC तो यह मेरा कितना 1 यह कितना root 2 तो पर्पेंडिकुलर is equal to 1 and base is equal to root 2 तो मैं hypotenious अराम से निकाल सकता हूँ कैसे निकाल सकता हूँ hypotenious ज्यान दीजे hypotenious is equal to perpendicular plus base का square under root के साथ तो यहाँ से देखें तो आपको क्या मिलने बाला है perpendicular कितना perpendicular 1 1 का square and base कितना root 2 का square root 2 का square under root के साथ तो आपको क्या मिलेगा सोचिए यहाँ से कितना मिल जाएगा मेरा यह 1 का square 1 root 2 का square 2 तो under root के साथ तो कितना बन गया यहाँ पर under root 3 under root 3 बन गया hypotenious कितना बना यहाँ तक हमको कोई doubt नहीं है अब हम क्या करेंगे इसका value उठाकर put कर देखें तो यहाँ से देखें आपको क्या दिया गया था आपको दिया गया था find करने के लिए sin square theta plus cos square theta plus 1 तो यहाँ से मैं बोर सकता हूँ sin theta of whole square इसको लिख दिये इससे लिख दिये cos theta of whole square plus 1 sin theta के बनले क्या लिख दिया परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस का square और यह क्या है बेस अपॉन हाइपोटेनियस का square plus 1 परपेंडिकुलर कितना है 1 एपोटेनियस कितना निकला root 3 का square बेस कितना है root 2 upon root 3 का whole square plus 1 क्या मिलेगा 1 upon 3 plus 2 upon 3 plus 1 जब solve करेंगे LCM ले लो LCM लोगे तो 3 1 plus 2 plus कितना यहाँ से हो जाएगा मेरा 3 तो कितना हो गया मेरा 6 by 3 एंसर इसर इसर ठीके आपको दिखकर नहीं होना चाहिए यहां समय ने हाइपोटेनियस निकाल था ओके कोशन नमर 9 complete हो गया अब कोशन नमर 10 पर हम चल गया है धाल दीजिए का कोशन नमर 10 कोशन नमर 10 है आपका साइन थीटा इस इक्वल टू दा 1 बाइ 2 आपके पास साइन थीटा दिया है तो मैं इसको लिख सकता हूं क्या स्वलिशन पहले लिख रहा हूं ध्यान दीजिएगा आपके पास साइन थीटा दिया है पर इवन में क्या दिया गिया है आपको मैं इस से बोल सकता हूं क्या साइन थीटा को वन अपौन कॉश से थीटा इजिए 及क्वल टू बाइ 2 यहां से बोल सकते स्कुरार थीटा plus one, एक identity ज़ हमको पता है, कॉसेक स्कुरार थीटा minus कॉट स्कुरार थीटा is equal to one, तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ, क्या, one plus कॉट स्कुरार थीटा is equal to कॉसेक स्कुरार थीटा ठीक है ना, यहाँ पर भी मैं क्या लगाऊँगा, three multiply by यहां से क्या हो जाएगा 3 x 4 यह method number फिर्ष्ट से मैंने आपको बता रहे हैं method number second बताना जरूरी है क्योंकि इस concept का आप यूज कर सकते हो जो मैं method बता रहा हूं इस concept का किसी गूस्ट के कोर्शन में कहीं यूज कर सकते हो इसलिए इसी कोर्शन का method number two बताना जरूरी है देखो ध्यान से बच्चाओ sin theta is equal to the 1 by 2 है तो मैं यहां से लिख सकता हूं sin theta is equal to sin 30 degree क्यों 1 by 2 किसका value है sin 30 degree का sin 30 degree का sin sin cancel तो theta बरावर 30 degree में मिल गया ठीक है अब जो दिया गया है score निकाल लो आप तो यहां पर क्या दिया है 3 cot square theta plus 3 put कर दो put theta बरावर 30 degree तो यहां से क्या मिला 3 cot square 30 degree plus 3 यहां से क्या मिला 3 cot square यहनि cot 30 का value कितना होगा मेरा root 3 होता है यह याद रखना पड़ेगा आपको यहां पर क्या कीजिएगा root 3 of whole square plus 3 तो यहां से क्या मिला 3 multiply by 3 plus 3 तो यह 9 plus 3 is equal to the 12 ठीक है question number 10 complete हो गया type number 5 आपका complete next class में type number 6 लेकर आऊंगा